C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तुत है कक्षा 5 की पार्टे पुस्तक हमारे आसपास का दूसरा पार्ट कहानी सपेरों की प्रिष्ट 15 मैं हूँ आरेनात तुम्हें जानकर हैरानी होगी कि मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ जो तुम में से शायद ही कोई कर सकता हूँ जानते हो क्या? मैं बीन बजा सकता हूँ हो गए न हैरान? हाँ, मैं सापों को अपनी बीन की दुरी पर नचा सकता हूँ यह कला मैंने अपने लोगों से सीखी है हमारे लोगों को काल बेलिया कहते हैं मेरे दादा रोशन नाज जी हमारी जाती में बहुत मशूर थे वे बहुत आसानी से खतरनाक और जहरीले सापों को पकड़ लेते थे वे मुझे कई बार अपने बीते दिनों के किस्से अभी भी सुनाते हैं आओ तुम भी सुनो उनकी कहानी उन्हीं की जबानी यादें दादा जी की मेरे दादा पर दादा सभी सपेरे थे हमारी जिन्दगी सांपों से ही जुड़ी रही कंधे पर कावड जैसी पिटारी लटकाए हम एक गाउं से दूसरे गाउं में घूमते हम जहां भी जाते हमें देखकर लोगों की भीड इकठी हो जाती फिर हम पिटारी में रखी बास की टोकरी में से निकालते अपने प्यारे सांप सांपों का नाच देखने के बाद भी लोग वहीं रुके रहते उन्हें पता होता कि हमारे टिन के डिब्बे में उनके कई रोगों की दवा होगी ये सब ही जड़ी भूटियां हम जंगल से इकठी करते मैंने भी ये सब अपने दादजी से सीखा मुझे लगता कि जहां डॉक्टर नहीं है वहां भी मैं अपनी दवाईयों से लोगों की कुछ मदद कर पाता दवाईयों के बदले कभी लोग हमें अनाज दे देते तो कभी पैसे बस इसी तरह गुजर बसर हो जाते कई बार मुझे ऐसे घरों में भी बुलाया जाता जहां किसी को सापने काटा हो तब मैं साप के डंक के निशान से यह जानने की कोशिश करता कि किस सापने काटा है उसे मैं साप के काटने की दवा देता पर मैं हमेशा समय पर नहीं पहुँच पाया हूँ जानते हो ना कुछ साप ऐसे भी होते हैं जिनके काटते ही जान चली जाती है पर ज्यादतर सांप जहरीले नहीं होते कभी कभी जब कोई किसान सांप सांप चिलाता हुआ भागा आता तब मैं ही उस सांप को पकड़ता आखिरकार मैं बच्पन से ही सांप पकड़ना जानता हूँ वे बहुत बढ़िया दिन थे लोगों की हम बहुत मदद कर पाते थे लोग भी हमारी बहुत इज़त करते थे आज कल की तरह नहीं था अब तो मनुरंजन के लिए ज्यादतर लोग टीवी देखते हैं जब मैं बढ़ा हुआ तो मेरी पिताजी ने मुझे सांप के डसने वाले दाथ निकालने सिखाए जहरीले सांप की जहर की नली बंद करना भी सिखाया बताओ क्या तुमने कभी किसी को बीन बजाते देखा है? कहां? क्या तुमने कभी सांप देखा है? कहां? क्या तुम्हें उससे डर लगा? क्यों? तुम्हें क्या लगता है? सभी साप जहरीले होते हैं? तुमने पिछले पाठ में पढ़ा कि साप के बाहरी कान नहीं होते सोचो, क्या वह बीन की दुन सुन पाता होगा? या फिर बीन के हिलने से ही वहनाश्ता होगा? प्रिष्ट अठारा अब हम क्या करें? आरे नाथ, तुम्हारे पिताजी बहुत छोटी उम्र से ही मेरे साथ गाउं गाउं घूमा करते थे उन्होंने बीन बजाना अपने आप ही सीख लिया था आज की सोचूं तो बहुत परिशानी होती है सरकार ने कानून बना दिया है कि ना तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है और ना ही उन्हें अपने पास रख सकता है कुछ लोग जानवरों को मारते हैं और उनकी खाल उचे दामों में बेशते हैं इसी लिए ऐसा कानून बनाया गया पर ऐसे कानून बनाने से हमारी रोजी रोटी का क्या होगा? हम सपेरों ने कभी भी साप को नहीं मारा ना ही कभी उनकी खाल बेची कुछ लोग कहते हैं कि हम सापों को बुरी हालत में रखते हैं चाहते तो हम भी सापों को मार कर खूब पैसा कमा सकते थे तब हमारी जिन्दगी इतनी मुश्किल भरी ना होती सापों को मारने की बात तो दूर ये तो हमारी पूंजी हैं जो हम अपनी आने वाली पीड़ी को स्वापते हैं सांपों को तो हम अपनी बेटियों को शादी में तोहफे के रूप में भी देते हैं हमारे काल बेलिया नाच में भी सांप जैसी मुद्राएं होती है आरेनाथ, तुम्हें अपने लिए अलग तरह की जिन्दगी सोचनी पड़ेगी तुम भी अपने पिताजी की तरह बीन बजाने में माहिर हो तुम अपने साथियों के साथ मिलकर एक बीन पार्टी बनाकर लोगों का मनुरंजन कर सकते हो पर तुम पीडियों से मिले सांपों के इस ग्यान को वियर्थ न गावाना तुम शेहरों और गावों के बच्चों को बताना कि सापों से ना तो डरने की जरूरत है और ना ही नफरत करने की उन्हें सिखाना कि कैसे जहरीले साबों को पहचानना है उन्हें यह भी बताना कि साप तो किसान के दोस्त हैं साप ना हों तो खेतों में फसलों को चूरों से कौन बचाएगा अब तुम उन सभी बच्चों को मेरी ये कहानी सुनाना अपनी जिन्दगी की एक नई कहानी भी बनाना अपने पोते-पोती को सुनाने के लिए प्रिष्ट उन्नीस लिखो क्या तुमने कभी जानवरों के खेल या नाच होते देखे हैं? जैसे सरकस में, सडक पर, पार्क में, कब और कहां देखा? किस जानवर का खेल देखा? जानवरों के प्रति लोगुं का क्या वहवार था? क्या कोई जानवर को परिशान भी कर रहा था? कैसे? वह खेल देखकर तुम्हारी दिमाग में किस किस तरह के सवाल उठे मान लो तुम एक जानवर हो, जो कैद में है अब तुम इन वाक्यों को पूरा करो 1. मुझे डर लगता है जब रिक्तिस्थान 2. मेरी इच्छा है कि मैं रिक्तिस्थान 3. मैं उदास होता हूँ जब रिक्तिस्थान 4. अगर मुझे मौका मिलता तो मैं रिक्तिस्थान 5. मुझे यह बिल्कुल भी पसंद नहीं रिक्तिस्थान 20. क्या तुम जानते हो? हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में से केवल चार तरह के सांप ही जहरीले होते हैं ये हैं नाग, करेट, दुबोईया और अफाई सांप जब किसी को काठता है तो उसके दो खोकले जहर वाले दातों में से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है इस जहर से बचने का एक ही उपाय है कि जिस व्यक्ति को साप ने काटा है उसे तुरंत जहर के असर को खत्म करने वाली दवाई यानि सीरम दी जाए यह सीरम साप के जहर से ही बनाया जाता है और सभी सरकारी स्वास्थेकेंद्रों में मिलता है लिखो सपेरों के अलावा और कौन-कौन लोग अपनी रोजी रोटी के लिए जानवरों पर निर्भर होते हैं सर्वे जानवर पालने वालों का अपने स्कूल या घर के आसपास कुछ ऐसे लोगों से बात करो जिन्होंने अपनी रोजी रोटी के लिए कोई जानवर पाला हो जैसे तांगे के लिए घोडा अंडों के लिए मुर्गीयां आदे कौन सा जानवर है? कितने जानवर पाले हैं? क्या जानवनों को रखने के लिए अलग जगा है उनकी देख भाल कौन करता है वे क्या खाते हैं क्या कभी जानवर बिमार भी पड़ते हैं तब पालने वाला क्या करता है इसी तरह अपने मन से और प्रश्न भी पूछो अपने इस सर्वे की रिपोर्ट तयार करो और कक्षा में पढ़खर सुनाओ प्रिष्ट 21 बनाओ एक अनूखी कटपुतली एक पुरानी जुराब लो उसे अपने हाथ पर पहन लो जैसा चित्र में दिखाया गया है आँखों के लिए दो बिंदी या बटन चिपकाओ जीब बनाने के लिए लाल कागज की पट्टी काट कर चिपकाओ पट्टी के दूसरे सिरे पर जीब के लिए कट लगाओ लग रहा है न साप अब मजे से इस कटपुतली से खेलो हम क्या समझे सरकार ने कानून बना दिया है कि ना तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है और ना ही उन्हें अपने पास रख सकता है तुम्हें क्या लगता है क्या यह कानून सही है या नहीं अपने उत्तर का कारण बताओ और लिखो कहानी सपेरों की अभी आप सुन रहे थे कक्षा 5 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का दूसरा पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत